Dermatophytes, ये डर्मेटो नाम से क्लियर है कि भाई ये स्किन से रिलेटेड होंगी फंजाई। तो these are the fungi that infects only superficial keratinized tissue, skin, hair और नेल। तो कोई भी लिविंग टिश्यू जो है इसमें इन्वॉल्व नहीं होता। Break down the tissue and utilize the keratin, ठीक है। और इनकेपेबल होते हैं ऑफ पेनिट्रेटिंग सबक्यूटेनियस टिश्यू, इस वजह से वो ज़्यादा अंदर जाते नहीं, लिविंग टिश्यूज़ अनअफेक्टेड रहते हैं। क्लिनिकली एक ऐसे होता है जैसे रिंग वॉर्म आपने सुना होगा, रिंग, रिंग वॉर्म होता है, टीनिया होता है, और एक आईडी रिएक्शन होता है। ID reaction hyper sensitivity reaction होता है और वो इसकी प्रेजेंस की वजह से होता है फंजाई की। लेकिन अगर फंजाई को क्लियर कर दिया जाए तो फिर आईडी रिएक्शन भी ख़त्म हो जाता है। और फिर क्लासिफिकेशन में इसके ट्राइकोफाइटोन, ट्राइकोफाइटोन, माइक्रोस्पोरम और एपिडर्मोफाइटोन। ट्राइकोफाइटोन जो है वो हर तरीके के इन्फेक्शंस करते हैं, स्किन पे भी, हेयर पे भी और नेल पे भी, ठीक है। और माइकोस्पोरम जो है वो स्किन पे करते हैं और हेयर पे करते हैं, नेल पे नहीं करते। एपिडर्मोफाइटोन जो है वो नेल पे करते हैं और स्किन पे करते हैं, हेयर पे नहीं करते। और ट्राइकोफाइटोन में जो इम्पोर्टेंट है वो है ट्राइकोफाइटोन रूब्रम और ट्राइकोफाइटोन वायोलेसम। और इसमें माइक्रोस्पोरम में दो इम्पोर्टेंट है, माइक्रोस्पोरम जिप्सियम एंड माइक्रोस्पोरम कैनिस। अब आते हैं इसके इन्फेक्शंस पे। काफ़ी सारे इन्फेक्शंस हैं लेकिन थोड़ी बस बहुत ही जो इम्पोर्टेंट ज़्यादा है वो बताता हूँ। तो भाई टीनिया कैपाइटिस जो कि स्कैल्प और आईब्रोज पे जनरली इफेक्ट करता है, इसमें माइक्रोस्पोरम स्पीशीज़ आती हैं और ट्राइकोफाइटोन स्पीशीज़ आती हैं। और टीनिया कॉर्पोरिस में होता है नॉन हेयरी स्किन पे इन्फेक्शन, इसमें ट्राइकोफाइटोन रूब्रम। और फेवस जो होता है वो हेयरी फॉलिकल की इन्फेक्शन होती है, ये किसकी वजह से होता है भाई? ये होता है ट्राइकोफाइटोन वायोलेसियम और माइकोस्पोरम जिप्सियम, ठीक है। अब जो हेयर इन्फेक्शंस होते हैं ना वो दो टाइप के हो सकते हैं, एक तो होता है एंडोथ्रिक्स जिसे हम कहते हैं और एक होता है एक्टोथ्रिक्स। और जो एंडोथ्रिक्स होता है उसके अंदर मतलब कि इन्फेक्शन हेयर फॉलिकल के अंदर है और एक्टो में बाहर है। तो जो एंडो वाला होता है वो जनरली होता है, एंडो वाला जो होता है वो जनरली होता है ट्राइकोफाइटोन वायोलेसियम की वजह से, ठीक है। और ट्राइकोफाइटोन रूब्रम जो है वो एक्टोथ्रिक्स वाली इन्फेक्शन करता है, वो बाहर बाहर होता है। अब आते हैं हम इसके लैब डायग्नोसिस पे तो सबसे पहले स्पेसिमेन कलेक्ट कर लिया जाएगा स्किन से या हेयर से या नेल से, फिर उसके बाद क्या होगा, डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी होगी, उसमें फंगल हाइफे आएंगे, ठीक है। और कल्चर कैसे करते हैं इसमें, एसडीए करते हैं विद एंटीबॉडी बायोटिक्स ताकि बैक्टीरिया मर जाए, हमें सिर्फ फंजाई चाहिए क्योंकि। और फिर उसके बाद इनोकुलेट करते हैं इसको थ्री वीक्स के लिए। और उसके बाद आइडेंटिफिकेशन कैसे होती है कि भाई फंगल हाइफे तो मिल गए, लेकिन वो कैसे पता चलेगा कि कौन सी स्पीशीज़ के हैं। तो कॉलोनी की मॉर्फोलॉजी देखते हैं, पिगमेंट्स देखते हैं, और मेजरली इसमें होता है माइक्रोकोनिडिया और मैक्रोकोनिडिया। और माइक्रोस्कोपी में lactophenol cotton blue preparation use किया जाता है कॉलोनी को देखने के लिए। और इसके अंदर अब माइक्रो और मैक्रो कैसे दिखते हैं, तो भाई जैसे माइक्रोस्पोरम है तो उसके अंदर ये डायग्राम है, तो माइक्रो मैक्रोकोनिडिया और ये माइक्रोकोनिडिया, तो माइक्रोस्पोरम में कुछ ऐसा दिखता है और उसके अंदर मैक्रोकोनिडिया ज़्यादा होते हैं, और ट्राइकोफाइटोन में माइक्रोकोनिडिया जो है वो ज़्यादा होते हैं। और एपिडर्मोफाइट्स के अंदर माइक्रोकोनिडिया होते ही नहीं है, सिर्फ मैक्रोकोनिडिया दिखता है, वो कुछ ऐसा दिखता है। और इसका ट्रीटमेंट कैसे होगा इस डर्मेटोफाइट्स इन्फेक्शन का, ओरल ग्रीसफुलिन और से इसका ट्रीटमेंट होता है। तो बस ये था डर्माफाइट्स।